इस चैप्टर का सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट जो है मैं पढ़ाने जा रहा हूँ, कृपया बहुत ध्यान से देखें। इस टॉपिक का नाम है zero order and first order kinetics. Actually अभी तक इस चैप्टर के अंदर हम लोगों ने basic calculation of rate and rate law, ये दो टर्म्स को सीख लिया है और ठीक ठाक लेवल पे इसको हम लोगों ने कवर किया है। तो इन दोनों टर्म्स के बाद आज जो हम लोग पढ़ाने जा रहे हैं उसका नाम है zero order and first order. आज भी लगातार सवाल ही होते रहेंगे क्योंकि ये चैप्टर का नाम ही सवाल है। केमिकल kinetics और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री कॉन्सेप्ट तो है ही है, उसके अलावा सवालों का पूरा जंजाल है। जिसने क्वेश्चन बैंक को ठीक से किया वही इसमें इफेक्टिव काम कर पाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बहुत ध्यान से आप लोग प्लीज़ देखिए, चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। Let's start the class. बहुत ध्यान से प्लीज़ देखिए। सी, आज की क्लास में जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है zero order kinetics and first order kinetics. बहुत ध्यान से इफेक्टिव तरीके से इसको समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि बेहद आसान भी है। प्यारे बच्चों, अगर मैं आप लोगों से पूछूं, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि मेरे पास एक मैकेनिज्म, जैसे कि मैंने आप लोगों से पूछा कि जीवन में तुम्हारे ए ए है, उसने बी बी से रिएक्ट की है जिससे सी सी बनता है और डी डी बाई प्रोडक्ट बनता है, यस और नो। तो इसका अगर मुझे रेट लिखने के लिए आ जाए तो मैंने फर्स्ट वाली क्लास में आपको यही सिखाया था, minus one upon A D A by D T, yes और नो, जो कि बराबर होता है minus one upon B D B by D T, सही है क्या, जो कि बराबर होता है one upon C D C by D T, हाँ या ना, जो कि बराबर होता है one upon D D D by D T. बोलो कॉन्सेप्ट क्लियर है? ये तो महा बेसिक कॉन्सेप्ट है, आप लोगों को ये बातें बहुत बचपन से ही क्लियर हैं। डिफरेंशियल फॉर्म ऑफ रेट इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको बेटा? Differential form of rate, differential form of rate इसको बोलते हैं। चलिए बहुत ध्यान से अब इसको देखें, आगे की कहानी को समझने की कोशिश करें। प्यारे बच्चों, कल की क्लास में मैंने आपको बताया कि तुम्हारे जीवन में रेट को निकालने का असली मेथड रेट लॉ ही है, जिसके अनुसार पिक्चर बराबर होती है के कंसंट्रेशन ऑफ ऑल रिएक्टेंट की पावर। अब यहाँ अगर मैंने ए लिखा होता तो अल्फा बीटा कर लेता, हाँ या ना, या फिर मैं समझदारी दिखाते हुए एन लिख रहा हूँ। बोलो गेम समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? जो कि ये बता रहा है कि जितने भी रिएक्टेंट है उनमें अल्फा बीटा गामा को सबको ऐड करके मैंने क्या लिख दिया बेटा, एन लिख दिया है। Net order of the reaction है। सी, किसी ने पूछा कि इसमें के क्या है, तो आप लोगों को आंसर देना कौन सा कांस्टेंट है, वेलोसिटी कांस्टेंट, या इसी को आप लोग क्या बोलते हैं स्पेसिफिक रेट, या इसी को आप लोग क्या बोलते हो प्यारे बच्चों, रेट कांस्टेंट बोल देते हो। क्या बोल देते हो उसको, रेट का कांस्टेंट। जबकि ये वाली जो टर्म है जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, रेट के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं इसको हम लोग, रेट के नाम से जानते हैं। एडजस्ट करो भाई इसको, देखो जरा ध्यान से, ये आर क्या है बेटा यहाँ पर, ये है concentration of reactant, concentration of reactant, reactant की कॉन्सेंट्रेशन है। और जबकि एन क्या है बेटा जी, एन है मेरे पास order of reaction. N क्या है प्यारे बच्चों, order of reaction. तो इतनी बातें पिक्चर क्रिस्टल क्लियर हो जानी चाहिए क्लास के सभी बच्चों को, ये बातें बिल्कुल इफेक्टिव तरीके से क्लियर हो जानी चाहिए आसानी से।
आर रिएक्शन करने को ऐड करके आर
हाँ ठीक है भाई, तो ये डेटा बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, यहाँ तक कोई दुख दर्द नहीं होना चाहिए, बहुत आसानी से ये बातें क्लास के सभी बच्चों को क्लियर होनी चाहिए। सी सी अब मुद्दे की बात यह है यार, ये जो एन है जिसका नाम ऑर्डर है, आज हम लोगों को zero order, first order, यही सब kinetics के बारे में पढ़ना है। मान लो अगर मैं zero order reaction लिखना चाहूँ, मान लो, तो आप मुझे बताइए क्या मैं इसी पिक्चर को ऐसे लिख देता, R is equal to K concentration of reactant या ए की पावर जीरो, है ना। ये क्या डिपिक्ट कर रहा है, ये शायद यही डिपिक्ट कर रहा है कि जो zero order kinetics है उसमें रेट कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा ही नहीं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो zero order kinetics की जो सिंपलेस्ट डेफिनेशन हो सकती है मेरी नज़र में, वो क्या होगी बेटा जी, zero order kinetics की जो सबसे सिंपलेस्ट डेफिनेशन होगी, zero order kinetics की सबसे सिंपल जो डेफिनेशन होगी, मोर देन वन रिएक्टेंट के केसेस में हम लोग क्या काम करेंगे, इसको महिका, फिर यहाँ लिखेंगे R is equal to K, A की पावर अल्फा एंड बी की पावर बीटा, है ना। चलो मुद्दे की बात यह है कि zero order kinetics में R is equal to K, A की पावर क्या लिखनी पड़ेगी मुझे, जीरो, या मैं कहूँ कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट की पावर क्या लिखनी पड़ेगी, जीरो, तभी तो zero order kinetics होगी। अगर मुझे इसकी डेफिनेशन लिखनी होगी तो मैं यही कहूँगा zero order kinetics का सेंस यही है, ऐसा मैकेनिज्म, ऐसा kinetics जो किस बात पर डिपेंड ना करे, which, which doesn't depend, which doesn't depends concentration of each reactant, या आप रिएक्टेंट्स लिख सकते हो, जो रिएक्टेंट्स की कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड ना करे। बाकी मैं ये नहीं कहता कि और किसी फैक्टर पे डिपेंड ना करे, कर सकता है बाकी किसी फैक्टर पे डिपेंड, लेकिन किस पर डिपेंड ना करेगा बेटा, किस पर डिपेंड नहीं करेगा सर? ये डिपेंड नहीं करेगा किस पे? कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट पे डिपेंड नहीं करेगा। मान लेते हैं इतनी बातें क्लियर है। बहुत ध्यान से देखो, इधर चीजों को सीखने की कोशिश करो प्यारे बच्चों। इसके एग्जाम्पल वगैरह तो हम लोग पढ़ेंगे, पहले एक बात आपको बता देता हूं, ध्यान से सुनना भाई सभी, ध्यान से सुनना। मैं आपसे कहूं कि एक रिएक्शन है जो कि ऐसी दिखाई दे रही है, R is equal to K, A की पावर जीरो, बी की पावर जीरो। इस रिएक्शन को क्या मैं zero order reaction बोलूंगा? तो आप कहेंगे सर एन का मतलब होता था अल्फा प्लस बीटा, दोनों को ऐड करोगे तो पिक्चर कितनी आएगी बेटा जी, कितनी पिक्चर आएगी? आप कहोगे सर जीरो ही आएगी। बहुत सुंदर। तो क्या मुझसे कोई पूछे कि क्या ये zero order है? मैं कहूंगा बिल्कुल जीरो है। क्या कहूंगा? बिल्कुल जीरो है। अब जरा ध्यान से समझेंगे सभी बच्चे। मैं आपसे अगर ऐसे पूछता हूं कि मेरे पास R is equal to K, A की पावर तो वन है लेकिन बी की पावर माइनस वन है। मेरे प्यारे बच्चों, order of the reaction अब भी क्या मिलेगा आप लोगों को? Zero order मिलेगा। तो क्या ये zero order reaction है? नहीं है। आगे बात समझ में? अब जरा शुद्ध भाषा में समझने की कोशिश करो। तुमने इस लाइन को ठीक से पढ़ा ही नहीं, अगर पढ़ते तो इस सवाल का आंसर होता। मैंने बोला है हर रिएक्टेंट की, हर रिएक्टेंट की रिस्पेक्ट में zero order होना चाहिए। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? अर्थात जो ये रेट है इनकी कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा ही नहीं। Here you can see rate depends upon the concentration of A, rate depends upon concentration of B, although overall rate भी will be independent, लेकिन इंडिविजुअली पे तो डिपेंड कर रहा है। हाँ या ना में जवाब दो, जो कि zero order की डेफिनेशन नहीं है। Zero order का सेंस है कि चाहे एक हजार रिएक्टेंट हो, हर रिएक्टेंट की पावर जीरो होना जरूरी है। क्या सेंस समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो अपने भेजे में ये बात डाल लीजिए कि zero order reactions वो रिएक्शन होती हैं जिनका rate even individually concentration of the reactant पर भी डिपेंड ना करे। बोलो शब्द क्लियर है? यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी बच्चे को। बहुत लाइट की स्पीड से इसको नोट कर लीजिए भाई।
हाँ वही लिखा है, कंसंट्रेशन कुछ भी हो पावर जीरो हो। करेंगे करेंगे करेंगे, उसको बोलते हैं स्यूडो फर्स्ट या pseudo order of the reaction. पढ़ाएँगे जब हम लोग एक्सेस ऑफ वाटर डालेंगे तो हम लोग एक रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन को क्या पुट कर देंगे बेटा जी, जीरो पुट कर देंगे, यानी कि उसको नेग्लेक्ट कर देंगे। वो एक केस है, उसका नाम है स्यूडो first order reaction.
Zero order reaction के लिए एक ज़ीरो और दूसरे में एक्स ज़ीरो तो वो
काउंट होगी, काउंट होगी जीरो, ठीक है ना। चलिए इधर आइए। देखो कंसंट्रेशन का मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डाइल्यूशन होता है। अगर एक चीज एक्सेस में है और वो वाटर है तो इसका मतलब क्या है कि यार उसकी कंसंट्रेशन नेग्लिजिबल ही है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? उसकी कंसंट्रेशन क्या है, नेग्लिजिबल है, क्योंकि आपने उसको एक्सेस में डाल दिया। चलिए मुद्दे की बात है, आगे की कहानी मैं शुरू कर रहा हूं, कृपया करके ध्यान से देखिए। आज की क्लास का मुद्दा केवल और केवल सवाल है, इसलिए बहुत ध्यान से देखिए, आराम से, मस्ती से, बहुत ध्यान से हम लोग इसको जो है कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। महिका ध्यान से सुन बेटा, नोट डालकर मैंने एक बात लिखी है। सबसे पहली बात कि zero order reaction very uncommon reaction है। ये कोई कॉमन रिएक्शन नहीं है कि नेचर में बहुत आसानी से हो रही है। आगे बात समझ में, ये कैसी रिएक्शन है, वेरी अनकॉमन रिएक्शन है। आप ये भी कह सकते हैं they are not elementary reaction, ये रिएक्शन एलिमेंट्री रिएक्शन नहीं है। तो मुझे क्या लिखना चाहिए इसकी जगह, they are, they are complex, सीधा सीधा लिख दो ना, नॉट सिंपल क्या, they are complex reaction. Sir complex reaction क्या होती है? देखो एलिमेंट्री रिएक्शन होती है बच्चा, जब मैंने एक से ए से और टू बी को रिएक्ट कराया, ये कन्वर्ट हो गया टू सी में मान लो, तो इसका मुझे रेट लिखना हो तो कैसे लिखूँगा, के ए की पावर वन और बी की पावर टू। इसको बोला मैंने कौन सी रिएक्शन है बेटा जी, ये है एलिमेंट्री रिएक्शन। लेकिन अगर मैं इसी का रेट लिखूं और रेट एक्सपेरिमेंटली डेटा ऐसा आ जाए, rate is equal to K, A की पावर टू और बी की पावर वन, तो भैया पिक्चर उल्टी हो गई कि नहीं हो गई? तो बोला गया कि अब इस स्टीशियोमेट्री पे डिपेंड ही नहीं कर रहा, ये कुछ और फैक्टर है जिसको हम लोगों ने बोला कॉम्प्लेक्स रिएक्शन। क्या मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? नेचर में एलिमेंट्री रिएक्शन बहुत कम होती है, ये बात सही है, क्योंकि मैंने ही सिखाया है simple reaction are reversible reaction, और रिवर्सिबल रिएक्शन कितनी है नेचर में, बहुत कम। आप मैं जितने भी रिएक्शंस यहाँ देख रहे हैं वो सभी कैसी हैं, वन सिंगल स्टेप रिएक्शन होती हैं, या मैं ये कहूँ, अ, इरिवर्सिबल रिएक्शन होती है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो ये मुद्दा यहाँ पर क्लियर होना चाहिए, आप लोगों के दिमाग में पहले ही ये डेटा क्लियर हो जाना चाहिए कि कैसे कॉम्प्लेक्स रिएक्शन को पढ़ते हैं और कैसे हम लोग जो है एलिमेंट्री रिएक्शन को पढ़ते हैं। एलिमेंट्री रिएक्शन वो रिएक्शन होती हैं जो कि सिंपल रिएक्शन होती हैं। ये एग्जाम में इसको बोला जाएगा कि these are the elementary reaction, these are the elementary reaction. तो चलिए बहुत ध्यान से इसको देखें, सीखें, समझें।
They are very uncommon reaction, ये बहुत ज्यादा कैसी है बेटा जी, अनकॉमन है, ये तो बात मैंने बोली दी है आपको। Next, which occur on the metal surface. तो ये इनकी ट्रिक है कि जब भी कभी आप एरो के ऊपर मेटल देख लो या कोई एंजाइम कैटलाइज्ड रिएक्शन देख लो, वो सभी कौन सी रिएक्शन कहलाई जाती है बेटा जी, zero order reaction कहलाई जाती है। शब्द क्लियर हो गए होंगे सर के, कोई दुख दर्द नहीं है इसमें। जैसे आप लोगों ने बचपन में एक रिएक्शन पढ़ी है, अमोनिया का डिकम्पोजिशन करेंगे तो ऑब्वियस है उल्टा ये हाइबर प्रोसेस मैंने लिख दिया इसको, समझ रहे हो ना बाबू को। N two plus thrice of H two convert into twice of ammonia and vice versa, right. See, अगर प्लेटिनम सरफेस पर मैं इस पर कर रहा हूँ रिएक्शन, इतने टेम्परेचर इतना प्रेशर, हाई प्रेशर कंडीशन पे, तो ये प्लेटिनम देखते ही मेरे दिमाग में आंसर आ जाना चाहिए कौन सा, zero order. नेक्स्ट देखो एच आई है, ये कौन है बेटा जी, गोल्ड। गोल्ड की सरफेस पर रिएक्शन हो रही है तो ऑब्वियसली आंसर क्या हो जाएगा, zero order. ऐसे ही अगली रिएक्शन देख लो, सनलाइट, सनलाइट भी इसी का एग्जाम्पल है बेटा जी। H two plus C L two convert in the presence of sunlight convert into H C L, ये भी वेरी अनकॉमन रिएक्शन है, तो आप इसको भी किसमें काउंट करके चलते हैं, zero order kinetics में काउंट करके चलते हैं। बताओ बेटा यहाँ तक कोई दुख दर्द है किसी बच्चे को, किसी प्रकार की कोई समस्या यहाँ तक, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए मेरी एक बात सुनने की कोशिश करिए भाई, सुनो सुनो, एक बात बहुत ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिए प्यारे बच्चों। मैं आपसे कहूं, मैं आपसे कहूं कि मेरे पास एक रिएक्शन है जो कि ऐसे जा रही है, कोई भी एक रिएक्टेंट है जिसका नाम है ए, और वो कन्वर्ट हो रहा है किसमें भैया, प्रोडक्ट पी में कन्वर्ट हो रहा है, सही है। अगर मैं इनिशियल टाइम ले लूं इसका जीरो, तो ऑब्वियस है उस समय यही भाई साहब रहे होंगे, तो मैं बोलूंगा इस समय ए नॉट की कंसंट्रेशन इनिशियल रही होगी और ये वाली पिक्चर कितनी हो गई होगी बेटा, जीरो। क्या ये बात सही है, बोलो। और जब टाइम टी हो गया, at a particular time T, तो भाई इस ए नोट में से कुछ चीज घटेगी, हाँ या ना में जवाब दो। एक्स घटा लो, चलो अगर यहां से एक्स घटेगा तो क्योंकि इसकी स्टीशियोमेट्री वन से वन हो रहा है तो एक्स से भी कितना जाएगा बेटा जी, एक्स ही जाएगा। तो जो ये वाली बात सर ने लिखी है, इस वाली बात को सर केवल ए लिख रहे हैं, ए कंसंट्रेशन ऑफ ए। अब थोड़ा फील कर लो चुपचाप से, मैं क्या कह रहा हूं, जब भी किसी के पीछे मैं नॉट लगा दूं तो इसका मतलब है ये इनिशियल डेटा है। कैसा है बेटा, initial at time T is equal to zero. और कंसंट्रेशन ए लगा दूं तो इसका मतलब है कौन सा डेटा है बेटा जी, फाइनल कंसंट्रेशन है। क्या है ये, फाइनल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। क्या शब्द समझ में आए, बोलो हाँ या ना। ये डेटा क्लास के सभी बच्चों को क्लियर है। मैंने बोला, मैंने बोला फाइनल कंसंट्रेशन का सेंस समझो। पहले तुम्हारे पास कोई चीज दस थी, दस में से चार चली गई तो फाइनल कितनी रही, सिक्स ही रही ना। तो आप इनिशियल डिवाइड बाय फाइनल, मतलब एक सेंस बता रहा हूं कि आप लोगों को ये डेटा पता होना चाहिए कि इनिशियल कंसंट्रेशन क्या चीज होती है और फाइनल क्या। और एक बात बताऊं, अगर कभी भी परसेंटेज दे दे रिएक्शन के अंदर तो हमेशा इनिशियल कितना होगा, सौ।
कितना होगा इनिशियल हमेशा? 100। बोलो डेटा क्लियर है? तो ये बात अपने जीवन में आप लोग याद रखोगे कि अगर उन्होंने परसेंटेज दे दी है तो इनिशियल कंसंट्रेशन को कितना काउंट करके चलेंगे हम लोग? हमेशा 100 काउंट कर कर चलेंगे। बोलो गेम समझ में आ गया? ये बेसिक डेटा क्लास के सभी बच्चों को क्लियर होना चाहिए। नोट करो लाइट की स्पीड से। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट इधर आएंगे सभी मेरे प्यारे बच्चों। अगली कहानी को समझो, अगली कहानी को समझने की कोशिश करिए। मैं zero order reaction का इंटीग्रेटेड फॉर्म निकाल के आप लोगों को दे रहा हूं फॉर zero order kinetics. अब पिक्चर शुरू हो रही है, कृपया करके ध्यान से सुन ले भाई, <clears throat> कृपया करके बहुत ध्यान से सुन ले प्यारे बच्चों। एक कोई रिएक्टेंट है ए और वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है। पहले इसका, इसका फेस देख लीजिए भाई, मैंने लिखा क्या है। यहाँ बच्चा अधिकतर कंफ्यूज हो जाता है, इसलिए इसको ध्यान से देखें और कॉन्सेप्ट को समझे भाई। मैंने बोला ए से किस में जा रहे हो हम लोग बेटा? टी में जा रहे हैं। मुझे बताओ अगर मुझे उसका रेट लिखना हो, रेट, तो रेट कैसे लिखा जाएगा? Rate is equal to K, A की पावर क्या लिखनी पड़ेगी? जीरो, क्योंकि हम लोग क्या डील कर रहे हैं? Zero order kinetics. हम लोग बेसिकली यहां पर क्या डील कर रहे हैं? आप कहेंगे सर यहां पर हम लोग डील कर रहे हैं कौन सी रिएक्शन? Zero order kinetics या zero order reaction. ये बात सही है। अब मुझे बता दो बस एक छोटी सी बात, सी अगर ये zero order kinetics है, अगर ये zero order kinetics है तो मुझे बताओ कि ए की पावर जीरो है तो मतलब ये पूरी बात किस में कन्वर्ट हो जाएगी? ये पूरी बात वन में कन्वर्ट हो जाएगी। ये बात सही है? पूरी बात किस में कन्वर्ट हो जाएगी? वन में। तो रेट ही किसके बराबर हो जाएगा बेटा जी? इसके। ये बात तो आपको समझ में आ रही होगी कि zero order reaction में कैसा कन्वर्ट हम लोग कर लेते हैं। लेकिन एक छोटी सी बात मैं आप लोगों को बता देता हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। क्या इस रिएक्शन को देखकर मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ, minus one upon one D A by D T भी किसके बराबर हो जाएगा बेटा जी? रेट के। क्या ये इक्वेशन नंबर दो और ये वाली इक्वेशन नंबर एक कंसिडर की जा सकती है? अगर की जा सकती है तो मुझे बताओ rate is equal to K A की power zero, rate is equal to minus one by one D A by D T जो कि सेकंड रिएक्शन है। इन दोनों को अगर मैं कंपेयर कर दूंगा तो minus D A by D T जो कि बराबर हो जाएगा किसके? जो कि बराबर हो जाएगा के ए की पावर जीरो। बोलो हाँ या ना में जवाब दो। और किसी की कंसंट्रेशन जीरो है तो ये पिक्चर कितनी हो जानी है बेटा जी? वन हो जानी है, हाँ या ना? अगर मैं इस बात को इधर ले जाऊं तो ये कितना नजर आएगा मुझे बताओ?
D A is equal to K D T. हाँ या ना में जवाब दो भाई। इस माइनस को भी इधर ले जाते हैं, चलो। तो माइनस के डी टी, दोनों की इंटीग्रेटेड फॉर्म ले लेता हूँ। तो इनिशियल कंसंट्रेशन क्या ले लेते हैं बेटा बताओ? इनिशियल कंसंट्रेशन ए नॉट से लेके कहाँ तक जा रही है बेटा? ए तक जा रही है। जब टाइम जीरो था, जब टाइम टी था। एक बार दोबारा सुनोगे। <clears throat> जब टाइम जीरो था तो कंसंट्रेशन कितनी थी? ए नॉट। जब टाइम टी था तो कंसंट्रेशन कितनी हो गई? ए हो गई। तो बस मुझे इतने सी बात बताइए, क्या मैं इस फॉर्म को ऐसे लिख सकता हूँ? आप लोगों ने पढ़ा होगा इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स क्या होता है बेटा जी? एक्स ही होता है। तो ये एक्स है, ये क्या है बेटा जी? एक्स है। एक्स का मतलब कौन है यहाँ पर? ए है। और ए की पावर में कौन है बेटा जी? ये इसकी लिमिट है, एक ए है और एक क्या है बेटा जी? ए नॉट है। ये वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी? वैल्यू बराबर हो जाएगी के तो कांस्टेंट है और टी ऊपर वाली बात जीरो टी है तो ऑब्वियसली टी ही रहेगी। तो मुद्दे की बात यह है कि मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ? मैं लिख सकता हूँ इसको sir A minus A naught, जो कि बराबर होगा किसके? माइनस के टी। माइनस से अंदर मल्टीप्लाई कर दूंगा, माइनस से अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दूंगा तो डेटा निकल के आएगा क्या? T is equal to A naught minus A divided by K. बोलो शब्द समझ में आ रहे हैं? ये वो फाइनल इक्वेशन है जो आपको समझ में आनी चाहिए भाई। T is equal to A naught minus A divide by K. T is equal to A naught minus A divide by K. Here A is what? This is the final concentration. ये क्या है बेटा जी? फाइनल कंसंट्रेशन ऑफ ए है। और यहाँ ए नॉट क्या है? ए नॉट है आपके पास initial concentration, initial concentration of A, हाँ है ना। और के कौन है बता दो जरा। के है अपना रेट कांस्टेंट, जिसको वेलोसिटी कांस्टेंट, और टी कौन है मेरे पास? ये टाइम है। टी क्या है बेटा जी? टाइम है। बोलो शब्द समझ में आ रहे हैं सर के? हाँ या ना में जवाब दो भाई। ये बेसिक ज्ञान समझ में आ गया होगा। T is equal to A naught minus A divide by K. बोलो
सर यहाँ पे एक की सबसे मल्टीपल not नहीं हो सकती।
हो सकते हैं, स्पेशल केस है उसका। बोलो गेम समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ तक डेटा हंड्रेड परसेंट क्लियर होना चाहिए, कोई किसी प्रकार की समस्या नहीं होनी चाहिए कि फॉर्मूला कैसा आया। अब आज के बाद आपसे कोई इसका डेरिवेशन ना पूछेगा, सीधा सीधा फॉर्मूला याद होना चाहिए। For zero order kinetics T is equal to A naught minus A divide by. आप बताइए, अगर मैं आप लोगों से पूछूं एक टर्म जिसका नाम है हाफ लाइफ, क्या नाम है बेटा इसका? Half life. हाफ लाइफ क्या होता है? आ, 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 क्या नाम है इसका? अब है हाफ लाइफ का मतलब होता है, हाफ लाइफ का मतलब होता है जब समय आधा हो जाए। और अगर मैं आप लोगों से पूछूं तो ये भी कह सकते हो जब फाइनल कंसंट्रेशन इनिशियल कंसंट्रेशन के हाफ हो जाए। बोलो गेम समझ में आया कि नहीं आया? बेटा एक बात समझ लो, हम लोग किसकी कंसंट्रेशन पढ़ रहे हैं सीधी? रिएक्टेंट की। रिएक्टेंट पहले 100 था, 100 से घटते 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 50 हो गया, तो इसका मतलब हाफ लाइफ आ गई ना। बात समझ में आ रही है नहीं? वो टाइम जिस पर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन इनिशियल के रिस्पेक्ट में हाफ हो जाए, उसी का नाम क्या होता है बेटा जी? हाफ लाइफ। तो इन शॉर्ट मैं कह सकता हूं the final concentration of the reactant become half of initial is nothing but half life. और इस ए की वैल्यू को उठा के यहां पर मैं रख सकता हूं, तो बताइए टी फिफ्टी परसेंट या टी हाफ लाइफ की वैल्यू किस में आ जाएगी बेटा जी? ये वैल्यू आ जाएगी सर ए नॉट माइनस, ये कितना हो जाएगा बेटा जी? A naught by two divided by K. तो ये पिक्चर कितनी हो जाएगी बेटा? One minus one by two कितना होता है बेटा जी? वन बाई टू। अरे हाँ या ना? तो ए नॉट बाई टू के कितनी वैल्यू आ गई? ए नॉट बाई टू के। ये रहा वो जिसको आप लोग हाफ लाइफ के नाम से जानते हो। अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ इसमें ए नॉट क्या है बेटा जी? ये है इनिशियल कंसंट्रेशन, जबकि इसमें के क्या है अपना? रेट कांस्टेंट। और आप लोग समझ ही रहे हो कि टी फिफ्टी परसेंट का मतलब ही क्या है यहाँ पर? हाफ लाइफ। इसको लिखने का तरीका टी हाफ भी होता है। लाइट की स्पीड से नोट कर लो इसको। हम क्या है ये आपको पता होना चाहिए। अभी फॉर्मूले पर बेस्ड ही हम लोग सवाल करने वाले हैं, बहुत ध्यान से देखते चले जाओ भाई। नहीं नहीं, रेडियो एक्टिव हाफ लाइफ अलग है बेटा जी। हाँ हाँ, मतलब वो तो ठीक है, वो ठीक है। कार्बन की हाफ लाइफ का मतलब वही है। एक एनसीईआरटी में सवाल भी है, कार्बन फोर्टीन ट्री <clears throat> अठारह सौ सत्तावन आंसर आई थी उसका, वन एट फोर सेवन है या फाइव सेवन है। चलिए अगली बात देखिए भाई, अगली बात देखिए सभी। अभी तुम्हारे टीचर ने जो फॉर्मूला बताया वो क्या था बेटा, बताना जरा। Sir T is equal to A naught minus A divided by कितना बेटा, के। अच्छा टी फिफ्टी परसेंट का क्या फॉर्मूला बताया, ए नॉट बाय टू के, सही है भाई। चल बहुत बढ़िया। तीसरी बात आती है जिसका नाम है लाइफ टाइम। अच्छा लाइफ टाइम क्या होता होगा बताओ जरा। सर लाइफ टाइम का मतलब है जब final concentration of the reactant become zero, हाँ है ना, जब फाइनल कंसंट्रेशन किसके बराबर हो जाएगी, मही का जीरो के बराबर हो जाएगी। बोलो गेम समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? वही तो लाइफ टाइम है भाई। लाइफ टाइम का मतलब क्या है कि रिएक्टेंट जितना था वो सारा खर्च हो जाए, और सारा खर्च होने का क्या सेंस है, इधर देख ले, इधर देखो, सारा खर्च होने का सेंस क्या है कि रिएक्टेंट कितना हो गया बेटा जी, जीरो हो गया। सी इधर आओ, इस केस में अगर मैं यहां पर ये वैल्यू डालता हूं तो बताओ जरा टी लाइफ टाइम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टी लाइफ टाइम की वैल्यू आ जाएगी this is A naught by K. कितनी वैल्यू आ जाएगी, ए नॉट बाय के, सही है क्या? ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए नॉट बाय के आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, ए नॉट बाय के।
सर हम के लिए फाइनल मतलब सारा रिएक्टेंट कभी कंज्यूम ही नहीं होता थोड़ा थोड़ा।
ठीक है, ये बात समझ में आई कि नहीं आई? पक्का? तो एक चीज ऑब्जर्व हो रही है क्या, एक चीज ऑब्जर्व हो रही है क्या कि we can find life time of zero order of the reaction. हम लोग zero order का लाइफ टाइम निकाल सकते हैं अब एक, लेकिन क्या नहीं निकाल सकते, जो तुम बात कह रहे हो वो first order के लिए कह रहे हो, ठीक है। वहाँ पर एक टर्म आएगी जहाँ लाइफ टाइम बिकम इन्फिनिटी, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन है, थोड़ी देर रुक जा, चीजें बिल्कुल क्लियर हो जाएँगी। सी मैंने क्या बोला, लाइफ टाइम का मतलब कंसंट्रेशन ऑफ ए बिकम जीरो, यानी कि ए नॉट बाई के हो जाएगा। Yes we can calculate the life time of zero order of the reaction, yes और नो। हम zero order का लाइफ टाइम कैलकुलेट कर सकते हैं। सी सी अगली बात देखिए भाई, ये हो गया भाई, तीन पॉइंट क्लियर हैं, जिसमें फॉर्मूला नंबर एक ये है, फॉर्मूला नंबर दो ये है, फॉर्मूला नंबर तीन ये है। बहुत सुंदर। चलो एक बार जरा ध्यान से सीखेंगे भाई सभी बच्चे। इसको फोर्थ को बोलते हैं special, special type of zero order reaction, special type of zero order of reaction, special type of zero order of reaction, zero order reaction special type. See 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 मैंने आपसे बोला कि मेरे पास एक रिएक्टेंट है ए, कौन है मेरे पास? एक रिएक्टेंट ए, और ये कन्वर्ट हो रहा है किसके अंदर? ये कन्वर्ट हो रहा है पी के अंदर। तो तुमने बहुत जल्दी से zero order लगा दिया, लेकिन मैं कर दूँ यहाँ पर इसको थ्री लिख दूँ, thrice of A convert into P. तो देखो रेट तो आप ऐसे लगाओगे, जो रेट है, रेट को लगाने का क्या तरीका है? रेट को लगाने का तरीका तो वही है। रेट किसके बराबर हो जाएगा? रेट बराबर हो जाएगा भाई, आप लोग बचपन में ऐसे सीख के आए हो ना, रेट is equal to के, ए की पावर क्या बेटा जीरो है तो जीरो ही रहेगा क्योंकि order become zero, yes no. अब इसके थ्री से क्या इफेक्ट पड़ेगा? कुछ नहीं। लेकिन अगर मैं डिफरेंशियल इक्वेशन लिखूँगा तो क्या मुझे इसको ऐसे लिखना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? बोलो हाँ या ना में जवाब दो। आप कहोगे सर बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि आपने सिखाया है कि रेट की डिफरेंशियल फॉर्म स्टोइकोमेट्री पर डिपेंड करती है, हाँ या ना। लेक्चर नंबर फर्स्ट, गेम समझ में आया कि नहीं आया? तो इसका मतलब ये वाला रेट और ये वाला रेट मैं दोनों को इक्वेट करने जा रहा हूं, तो क्या बनेगा बेटा? Minus one upon three D A by D T, minus one upon three D A by D T, जो कि बराबर होगा के ए की पावर जीरो। बोलो हाँ या ना में जवाब दो। आप कहोगे सर बात बिल्कुल पते की है, ये वाली बात जीरो करनी पड़ेगी, और मैं अगर इसको इधर ले जाऊँगा तो ये कैसे दिखाई देगा? Minus D A is equal to three K D T, सही है क्या? इस माइनस को भी इधर ही ले लेते हैं। अगर मैं यहाँ पर इंटीग्रेशन कर देता हूँ इस लॉ का, तो ये वाली बात जब समय जीरो होगा तो इनिशियल कंसंट्रेशन ही कंसंट्रेशन होगी, हाँ या ना। लेकिन जब समय टी हो जाएगा तो फाइनल कंसंट्रेशन ए पर आ जाएगा। बोलो हाँ या ना, कुछ तो बोल दो।
इसका मतलब ये हो गया डी ए का इंटीग्रेशन तो वही होता है सर ए, तो इसका मतलब ये पिक्चर तो वही रहेगी। कैसी रहेगी सर? मैं डायरेक्ट लिख दूं क्या, ए माइनस ए नॉट जो कि बराबर होगा माइनस थ्री के टी। बोलो शब्द समझ में आ रहे कि नहीं आ रहे? माइनस से अंदर मल्टीप्लाई करके इसको फ्लिप कर देंगे तो यहां से टी बराबर किसके हो जाएगा बताओ बेटा, A naught minus A divided by three K. अरे शब्द समझ में आए सर के या नहीं आए? हाँ या ना में जवाब दे दो, हाँ या ना में जवाब दे दो। इस बात से क्या पता लगता है तुम लोगों को? अभी का आंसर आ गया तेरा। इस बात से क्या पता लगता है? इस बात से पता लगता है कि अगर zero order रिएक्शन बोल रखी है और इक्वेशन में कोई ऐसा स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट दे रखा है तो कुछ नहीं करना, जैसे zero order करते थे वैसे ही करो, बट रेट कांस्टेंट में उस स्टोइकोमेट्री की मल्टीप्लाई कर दो, दैट्स इट। मतलब I can write ये वाली इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन को बेटा अगर मैं कंपेयर करूं तो मैं एक बात कह सकता हूं कि रेट जो टोटल होता है, रेट कांस्टेंट जो टोटल होता है, ये जो भी रेट कांस्टेंट है उसको स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करके आता है। स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या होता है बेटा? जो रिएक्शन को बैलेंस करने के लिए लगाया जा, जाता है। शब्द क्लियर है, भावनाएं क्लियर हैं? सीधी सीधी सी बात, अभी तक की क्लास में, अभी तक की क्लास में <clears throat> उस वाले केस में दोनों का वैल्यू कैल-, कैलकुलेट करेंगे। किसी बच्चे ने पूछा कि सर थ्री ए और टू बी <clears throat> अगर दोनों आ जाएं तो क्या करेंगे भैया, थ्री ए भी आ गया और टू बी भी आ गया, तब क्या करेंगे? तो उस केस में आप इंडिविजुअली एक बार ए के लिए निकाल लो, एक बार बी के लिए निकाल लो, दोनों टाइम को ऐड कर दो, दोनों रेट कांस्टेंट को ऐड कर दो। इधर आओ बच्चे, इधर देखेंगे सभी। तो मुद्दे की बात क्या है, मुद्दे की बात क्या है? <clears throat> मुद्दे की बात है कि T is equal to A naught minus A divide by three K, where K T is equal to K into stoichiometric coefficient. Is it clear? काम की बात सुनो आप, सुनो भाई। पॉइंट नंबर फाइव सी, कभी आपसे ऐसा सवाल आ जाए कि find the order of the reaction, अगर आप लोगों से ऐसा सवाल आ जाए फाइंड ऑर्डर, तो प्यारे बच्चों बस एक ही बात बतानी है आपको। दो एक्सपेरिमेंट दे रखे होंगे, experiment number one, experiment number two. Experiment number one में जब टाइम जीरो था तो एक कंसंट्रेशन, टाइम टी हो गया तो एक कंसंट्रेशन। एक्सपेरिमेंट नंबर टू में जब टाइम जीरो था तो अलग कंसंट्रेशन और टाइम टी हो गया तो अलग कंसंट्रेशन। आपसे पूछेंगे find out the order of the reaction, तो उसका एक ही रामबाण इलाज है, क्या? आप बस रेट कांस्टेंट निकाल दें। Rate constant of reaction first या experiment one is equal to rate constant of experiment two. जो आप निकाल रहे हो उसमें zero order इक्वेशन का मदद से आप निकाल रहे हो, तो इसका मतलब अगर ये बराबर आ गए तो रिएक्शन बिकम zero order. हाँ या ना? अगर तुम नीट लिखने जा रहे हो फॉर नीट ओनली, अगर K one not equal to K two है, नीट ओनली, ध्यान से रखना भाई इस बात को, this is only for NEET not JEE.
तो आंसर बिकम first order. <laughs> है ना सिंपल बात, या तो जीरो या तो फर्स्ट, या तो जीरो या तो फर्स्ट। अगर zero order का फॉर्मूला लगा के रेट कांस्टेंट की वैल्यू निकाली है और दोनों वैल्यू बराबर आ जाए तो zero order, ना आए तो first order, क्योंकि जीरो और फर्स्ट तुम्हारे सिलेबस का पार्ट है। एडवांस एडवांस होता है भाई, वो कुछ भी पूछ लेता है। MAINS तक में भी ये बातें ऐसी ही पूछी जाती हैं। एडवांस में हो सकता है वो ऑर्डर सौ पूछे सीधा, वो ना जीरो की बात करे ना वन की बात करे। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो मुद्दे की बात क्या हुई कि भैया MAINS का पेपर है तो आप कोई भी इक्वेशन लगाएँ। भाई देखो zero order मैंने पढ़ाया अभी, तो zero order का टाइम से मैंने रेट कांस्टेंट निकाल दिया। बस भावना समझ में आ रही? क्या पूछेगा? इनिशियल कंसंट्रेशन पचास है, फाइनल बीस है, तो चेंज निकाल लिया, और उस समय टाइम कितना था, बीस, बीस मिनट है, तो के आ जाएगा ना। ऐसी दूसरा एक्सपेरिमेंट, तो दोनों के के को इक्वल करने का नाम ही क्या है बेटा जी, rate order of the reaction निकालना। अगर, अगर वो दोनों बराबर आ जाएं तो zero order, और बराबर ना आए तो वही क्या हो जाएगा, first order. सक्षम समझ में आ रहा है बेटा? <clears throat> सक्षम बीच में से एंट्री मार रहा है बेटा, समझ में आ रहा है? बता जरा जल्दी से मुझे मैसेज करके बता। <clears throat> चलो बहुत ध्यान से देखेंगे सभी। मैंने बोला, मैंने बोला एक बार मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं प्यारे बच्चों, बहुत ध्यान से देखना। आप लोगों के लिए मैंने बोला कि zero order से ज़्यादा सिंपल कोई रिएक्शन है ही नहीं। Zero order बराबर होता है आर इक्वल टू के ए की पावर जीरो। ये सब डिफरेंशियल फॉर्म निकालते हुए, इंटीग्रेशन फॉर्म निकालते हुए T is equal to A naught minus A divide by K आ गया। हाफ लाइफ देखा तो हाफ लाइफ आ गया बेटा ए नॉट बाई टू के। यहाँ से मेरे पास rate constant, initial concentration, T fifty percent की वैल्यू आ गई, राइट। अगर मैं देखूं टी फिफ्टी परसेंट तो निकाल लिया, can we calculate the life time of the reaction? Yes we can calculate life time of zero order reaction, we can calculate but not for first order. आगे समझाएंगे इस बात को। तो यहां से टी लाइफ टाइम की वैल्यू आ जाती है ए नॉट बाई के, और इस वैल्यू को मैं special type of zero order reaction में देखूं तो यहां पर ये थ्री आ गया, तो आप कुछ नहीं करना, स्टोइकोमेट्री में कितना लगा देंगे, थ्री लगा देंगे, राइट। तो ये बेसिक बातें आप लोगों को क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, जल्दी से नोट करो बस, अब बहुत देर नहीं पढ़ा सकता मैं सब ये। अब सीधा सीधा सवाल पर मूव कर रहे हैं, <clears throat> बहुत जल्दी से नोट कर लीजिए, <clears throat> बहुत स्पीड में ये चीज़ें अब मैं पढ़ाने वाला हूँ भाई, क्योंकि समय जो है होता चला जा रहा है, हमारे पास मात्र एक घंटा ही है। <clears throat> सवाल देखो कितना सिंपल है, कह रहा है कि टू ए से किस में जा रहा है बेटा, पी में जा रहा है। समझदार बच्चा तो यहीं पे मुस्कुरा जाएगा, हमसे पंगा हाँ या ना, और बोल दिया है zero order, समझ जाओ स्पेशल केस पूछ रहा है। फिर कह रहा है कि पचास percent reaction has been completed in one minute, बहुत बढ़िया। How long it will take to complete seventy five percent of the reaction. पहले आराम से सुन लो सवाल को, जल्दबाजी नहीं करेंगे। मुद्दे की बात, इसके लिए जो टी का फॉर्मूला होगा वो क्या होगा बेटा, ए नॉट माइनस ए डिवाइड बाय टू के। बोलो शब्द क्लियर है भाई? यहाँ तक का डेटा हंड्रेड परसेंट क्लियर है। मैं कह रहा हूँ टी बेटा कितना परसेंट है? Fifty percent. फिफ्टी परसेंट का मतलब समझ रहे हो, परसेंटेज आ जाए तो इनिशियल हमेशा कितना होगा? सौ। सौ में से पचास माइनस कर दोगे तो ऑब्वियसली कितना रहा होगा? फिफ्टी डिवाइड बाय, तो ये पिक्चर कितनी आ जाएगी बेटा जी? टू के। बोलो गेम समझ में आया? आप लोगों को कितना निकालना है? टी सेवेंटी फाइव परसेंट निकालना है। बोलो यस और नो। तो ये सौ और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ? अरे कितना बचा होगा भाई? एक बात सुनो, सौ था, पिचहत्तर खर्च होगा, बचा कितना? पच्चीस ही तो बचा। नहीं है बात समझ में। डिवाइड बाय टोटल, अरे ये बात समझ लेना वरना फंसोगे। सेवेंटी फाइव परसेंट रिएक्शन के लिए टाइम पूछ रहा है तो इसका मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट कंप्लीट हो रही है, तो बची कितनी उस समय? पच्चीस ही तो बची। तो ये क्या होता है? ये वही तो होता है final concentration of the reactant. Got it? अब दो इक्वेशन तेरे पास आ गई, दोनों को डिवाइड कर ले, तो देख इसका कोई यूज हुआ? शब्द समझ में आ गए कि नहीं आ गए? ये वाला टाइम दे रखा है तुझे, एक मिनट दे रखा है, एक मिनट यानी कि साठ सेकंड बोल दो। यहां आ जाओ, इसको कैलकुलेट करोगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? ऊपर से फिफ्टी नीचे से पिचहत्तर, वैल्यू आ गई कितनी बेटा? परसेंट कैसे निकालोगे? Hundred minus twenty five divide by two के, टू के से टू के कैंसिल हो गया, फिफ्टी बाई सेवेंटी फाइव आ गया, टू बाई थ्री आ गया। Now you can calculate the T seventy five percent. Clear? शाबाश, अभी करा रहे हैं, रुक जाओ, बहुत ध्यान से देखिए भाई सभी। अगला सवाल है थ्री ए से पी में जा रहा है, किसमें जा रहा है बेटा? थ्री ए से पी में जा रहा है। आप लोगों से कह रहे हैं कि भैया दस परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो रही है बीस मिनट में, कह रहे हैं बीस परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो रही है चालीस मिनट में। Calculate the order of the reaction. All तो जब पढ़ने लगोगे ना तो ये बात आप समझ लोगे कि जो यूनिटरी मेथड है वो केवल zero order में ही लगता है। यूनिटरी मेथड क्या होता है बेटा? दो के चार हो गए तो चार के कितने होंगे, यही तो यूनिटरी मेथड है। देख दस परसेंट बीस मिनट में जा रहा है, बीस परसेंट चालीस में जा रहा है, तो ये क्या है? सिंपल zero order है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? ऑल दो इसकी पहचान करने के लिए बच्चे को क्या निकालना चाहिए? के निकालना चाहिए। और के निकालने का क्या तरीका है दोस्त, जरा फॉर्मूला बता दे sir. T is equal to A naught minus A. अब बता जरा सीधी, मैं ऊपर क्या लिखूं नीचे क्या लिखूं, के या थ्री के? थ्री के, शाबाश, ये सुंदर बात थी भाई। अब दोनों बातों को पुट करनी है, यहाँ पर आप लोगों का आंसर निकल जाएगा भैया। दस परसेंट, दस लिख दूं, T percent, T ten percent, और सॉरी बीस मिनट ये आ रहा है, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा? सौ माइनस दस, नब्बे, ठीक लिखा है? नहीं गलत लिखा है। ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? हंड्रेड लिखी जाएगी ना ये तो, और ये कितना है? ये टेन परसेंट है, तो हंड्रेड माइनस टेन तो ये नाइन्टी बचा ना, डिवाइड बाय कितना? थ्री के। क्या दिक्कत है?
सही तो है। यहाँ आ जाओ, अगला बताओ जरा, ये 40 मिनट ले रहा है, 100 माइनस कितना हो जाएगा बेटा जी, 80 डिवाइड बाय कितना हो जाएगा, 3 के। आपने एक चीज़ ऑब्जर्व कर ली होगी अभी कि यहाँ से 10 बनता है, यहाँ से 20 बनता है, 20 दूनी 40 होते हैं, 10 दूनी 20 होते हैं, तो 3 के 3 के क्या आ गया बेटा जी, बराबर आ गया, या मैं कहूँ के के क्या हो गया इसका, बराबर हो गया। तो इस रिएक्शन का के वन के टू के बराबर होने की वजह से, और आपने zero order का फॉर्मूला लगाया है, तो इस रिएक्शन को मैं क्या बोलूंगा भैया, zero order of the reaction है। बोलो शब्द समझ में आया या नहीं आए, बोल दो। यहां तक डेटा मेरी क्लास के सभी बच्चों को क्रिस्टल क्लियर है या नहीं क्लियर, बहुत जल्दी से नोट कर लो भाई। अब असली सवालों पर हम लोग मूव करने जा रहे हैं भाई, असली सवालों पर मूव करने जा रहा हूं, कृपया करके जल्दी से नोट कीजिए।
Not equal to K two alpha
first order बोल देता मैं
advance
तो फिर मैं पूरा निकालता, ठीक है, फिर मैं निकालता उस केस में। मर्जी आपकी, लिखना चाहो सेकंड में तो सेकंड में लिख देना, क्वेश्चन पर डिपेंड करेगा ना हार्दिक वो। चलो आ जाओ भाई, बस इधर देखो, मुझे लग रहा है तुम लोगों को आसान पढ़ने की आदत खत्म हो गई है ना, तो इसलिए तुम चाहते हो जल्दी से जल्दी मुश्किल वाला पार्ट ये आदमी पढ़ाए। देख जरा ध्यान से, बोला हाँ सर। <laughs> एक ऑर्डर रिएक्शन है जिसका नाम है first order, first order reaction या first order kinetics. भैया यही इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, यही इंपॉर्टेंट है, कृपया करके ध्यान से सुने। First order kinetic is the base of this chapter, कृपया करके ध्यान से सुने। सबसे पहले ना मैं इसके एग्जांपल लिख देता हूँ, मेरे दिमाग में फिर मैं भूल जाऊंगा। Decomposition of, decomposition of N two O five and H two O two, these are the example of first order. याद रखना भाई, NEET में डायरेक्ट पूछ लेते हैं कि decomposition of N two O five है बताओ order of the reaction क्या होगा, फर्स्ट। एच टू ओ टू है क्या होगा बेटा जी, फर्स्ट। अब ऐसे तो तमाम टाइप की first order of the reaction है, नेचुरल रिएक्शन से होती हैं, अब इनके सबके एग्जाम्पल थोड़ी याद करे जाएंगे, राइट। तो जनरली यूज हो रहे हैं वही एग्जाम्पल हम लोग जो है यहाँ पर लिखवा रहे हैं, ठीक है। शैल्वी ध्यान से देखो, इधर आइए सभी, इधर आएंगे सभी बच्चे, बहुत ध्यान से देखें भाई मेरे प्यारे बच्चों, बहुत ध्यान से देखिए। ये गेम शुरू करने जा रहा हूं, कृपया ध्यान से देखें भाई। मैं सीधा सीधा first order का गेम शुरू कर रहा हूं। प्यारे बच्चों मैंने लिख लिया यहाँ पर एक रिएक्टेंट है ए, कौन है एक रिएक्टेंट ए, और ये किस में कन्वर्ट हो रहा है बेटा जी, प्रोडक्ट पी में कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट पी में कन्वर्ट हो रहा है। सी अगर मुझे इसका रेट लिखना पड़े तो मैं क्या कहूँगा, ए की पावर वन, सही, सही है भाई, ए की पावर वन लिखना पड़ेगा। और इस रेट की जगह मैं और क्या लिख सकता हूं, minus one upon one D A by D T. दोनों को इक्वेट कर दूंगा, डायरेक्ट ही मैंने कर दिया है, सीधा एक स्टेप खा के, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। लेकिन अब इस माइनस और डी टी को इधर ले जाते हैं, इस ए को इधर ले जाते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा सर डी ए बाय, सही है क्या, बोल दो, जो कि बराबर होगा किसके बेटा जी, माइनस के डी टी। शब्द क्लियर। अब मैं कह रहा हूं इंटीग्रेशन कर लेते हैं भाई, इंटीग्रेशन करते हैं तो जब समय जीरो था तो इनिशियल कंसंट्रेशन क्या मानकर चलता था मैं, ए नॉट, लेकिन जब समय टी हो गया तो फाइनल कंसंट्रेशन क्या मानकर चलता था, ए, बेसिकली क्या, कहाँ गया ए। चलो मान लेते हैं, आप लोगों की बातें समझ में आ गई होंगी। एक बात सुनो ध्यान से सुनो, ये जो माइनस है ना, तुम्हें माइनस हटाना है ना अगर, बहुत सारे मेथड हैं माइनस हटाने के लिए, लिमिट को भी इंटरचेंज कर सकते हो, पता है बात, पता है ना बात? चलो मैं बता देता हूँ, मैं चाहूँ तो मैं पूरी वैल्यू निकाल ही लेता हूँ। देख वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है बेटा जी, एल एन एक्स, तो मैंने लिख दिया यहाँ पर एल एन ए, और लिमिट को मैं जानबूझकर ऐसे लिख रहा हूं, समझ पा रहे होंगे कुछ बच्चे कि सर ने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि सर माइनस लिखने से बच रहे हैं। क्लियर भाई? लिमिट को मैंने क्या कर दिया, इंटरचेंज कर दिया माइनस के सहारे। अब देखिए जरा ध्यान से, इधर आ, इधर आ, इस वैल्यू को और कैसे लिख सकता हूं, ये वैल्यू डायरेक्ट ऐसे लिखी जा सकती है, L N A minus L N A naught minus A is equal to K T. सही है भाई? और अगर मैं चाहूं, और अगर मैं चाहूं तो भाई ये क्या है टेक्निकली देख के बताना मुझे, ए बाई बी है या नहीं, तो मैं चाहूं तो इसको ऐसे लिख दूं L N A naught by A, जो कि बराबर होगा किससे, के टी के। एल एन को कैसे लिखा जा सकता है, 2.303 लॉग, और ये क्या है बेटा जी, ए नॉट बाय ए। सही है क्या? आप चाहें तो इस टी को यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे, 2.303 log A naught by A, और ये वाली पिक्चर कैसे लिख सकते हैं बताओ जरा। सर ये पिक्चर लिख सकता हूं मैं यहां पर क्या, के बेसिकली। तो ये रहा वो फॉर्मूला, ये रहा वो सवाल, ये रहा वो कॉन्सेप्ट जो आपको आना चाहिए। सर देखिए, आबिक ने पूछा सर ये स्पेशल टाइप आ जाए तो यहाँ के की जगह क्या कर दूंगा, के टी, और के टी कैसे निकलता है, वही स्टाइकोमेट्री से मल्टीप्लाई डिवाइड करके। सी इधर आएंगे सभी। ये टी क्या है बेटा जी, टाइम ऑफ किसका, अरे बोलो, first order. के कौन है बेटा जी बताओ। सर ये स्पेसिफिक रेट या वेलोसिटी कांस्टेंट या रेट कांस्टेंट, सही है।
ए नॉट क्या है बेटा जी? इनिशियल कंसंट्रेशन। अब परसेंटेज में तो होगी तो कितनी होगी हमेशा? 100। और ये वाली टर्म क्या है बेटा जी? बची हुई, यानी कि final concentration of reactant, final concentration of reactant. शब्द क्लियर है, भावनाएँ क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है? बताओ हाँ या ना में जवाब दे दो भाई सभी बच्चे जल्दी से मुझे कॉन्सेप्ट के बारे में बताइए भैया, गेम समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? पक्का? यहाँ तक कोई डाउट किसी बच्चे को नहीं होना चाहिए भाई, यहाँ तक कोई डाउट किसी बच्चे को नहीं होना चाहिए। एक बात आपको बता दूँ, सुनोगे ध्यान से? सुनो भाई, सुनो, इधर सुनो भाई, note, note, temperature is the function of rate constant. Temperature किसका फंक्शन है बेटा जी? Rate constant. तापमान, तापमान को घटाओगे तो रेट कांस्टेंट भी क्या होगा बेटा जी? घटेगा। और रेट कांस्टेंट अगर घटेगा तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, बढ़ेगा। ये बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? इस इक्वेशन से ये डेटा भी अपने दिमाग में रखोगे। ये एक बार JEE एडवांस में पूछा हुआ डायरेक्ट सवाल है किसी के लिए, ठीक है ना। यहाँ टाइम है, this is not time, this is temperature. Temperature is directly proportional to rate constant, temperature is directly proportional to rate constant. उस केस के अंदर हम लोग क्या काम करेंगे? उस केस के अंदर हम लोग इसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रिलेशन है क्या? मही का कुछ पूछ रहे हैं क्या? If R is equal to A की power then first order reaction. Yes बेटा, complete order of the reaction is first, but in respect of individually it is not first order. मैं फिर कह रहा हूं, आप लोगों को जितने भी ऑर्डर्स हैं ये सभी इंडिविजुअली रिएक्टेंट के रिस्पेक्ट में कैलकुलेट करने होते हैं। आगे बात समझ में? लेकिन ओवरऑल का ऑर्डर बदला जा सकता है। मई का क्लियर हुआ जो भी मैंने बोला अभी? चलो मान लेते हैं इतनी बातें आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। सी नोटेड है? चलो थोड़ा सा अभी मैं आप लोगों को यहाँ दृश्य दिखा रहा हूं, उसको देखने की कोशिश करो भाई, सीखने की कोशिश करो। थोड़ी सी देर में हम लोग बाकी बच्चों से ऊपर हो जाएँगे, इसलिए कृपया करके ध्यान से सुनेंगे अब इसको, क्योंकि यहाँ तक तो सब पढ़ते हैं, सब पढ़ाते हैं, जो नहीं पढ़ते पढ़ाते उसको सीखने का नाम ही एंट्रेंस है बेटा। चलिए बहुत ध्यान से देखिए, समझने की कोशिश कीजिए। सी चलें आगे, आगे बढ़े। सिद्धि मंडे पेपर है, याद है ना? तैयारी करके आना, ऐसे मत आ जाना। JEE एडवांस का पेपर है, आज शाम को एक फाइल भी दूँगा मैं तुम लोगों को। शाम को क्या अभी सर कल आए नहीं थे, वरना मुझे आज देनी, दे देनी थी। JEE एडवांस का पेपर है, नीट का भी पेपर है। कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो रहा है कि नीट का पेपर नहीं है, नीट का भी पेपर है, ठीक है। चैप्टर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री है, टाइम पर आ जाना, टाइम स्लॉट में दे दूँगा। और कोशिश करना कि कल आफ्टरनून वाली स्लॉट में ज़्यादा बच्चे आए, यानी कि 3 बजे वाली स्लॉट जो होगी, 2 बजे वाली स्लॉट होगी, उसमें आने की ज़्यादा कोशिश करें।
शाम को होगा फिर
कल तो पौने चार बजे क्लास
तो चार बजे आ जा, फिर पाँच बजे आ जा। इधर आ जाओ बच्चों, ये देखिए भाई, एक बात समझना भाई सर की, जरा एक बात समझने की कोशिश करना भाई सभी बच्चों, एक बात समझने की कोशिश करना मेरी, सुनो भाई, हाँ एक बात समझना, सुनो भाई, सुनो सुनो, सुन तो रहे हैं। <laughs> चल देख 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 इधर देख। <laughs> दूसरी बात, अच्छा अभी जो मैंने फॉर्मूला बताया वो क्या पढ़ा है, T is equal to two point three zero three, ये हो गया के लॉग इनिशियल कंसंट्रेशन यानी कि ए नॉट, और ये वाली पिक्चर क्या हो जाएगी बेटा जी, ए। ये हो गया इक्वेशन नंबर वन, बहुत सुंदर। अच्छा टी हाफ का बताना बेटा, टी हाफ कैसे निकालोगे सर? टी हाफ होता क्या है सर? टी हाफ का मतलब है जब फाइनल कंसंट्रेशन इनिशियल कंसंट्रेशन की रिस्पेक्ट में कितनी हो जाए शानवी, हाफ हो जाए, तो इस ए की वैल्यू को पुट कर दे इसमें और टी हाफ का फॉर्मूला लगा दे, तो टी फिफ्टी परसेंट कितना हो जाएगा, two point three zero three divide by K log कितना, A naught by A naught by two, समझ में आ रहा होगा, लॉग टू, और लॉग टू कितना होता है two point three zero three multiply है three zero one zero divide by K is equal to zero point nine six three divide by K. कभी भी यूज मत करना, कभी भी यूज मत करना अगर चाहते हो सवाल आराम से हो जाए। जिसने हाफ लाइफ का फॉर्मूला यूज करा समझ लो वो कैलकुलेशन में फंसा। हमेशा कोशिश करो इस के को एलिमिनेट करना है हमेशा। देखो मैं सवाल कराऊंगा आपको अंदाजा होगा, फॉर्मूला लिखवाना तो लिखवा दिया टी हाफ का। तीसरी बात, एक टर्म और आती है अपने पास जिसका नाम है, इधर देख सक्षम, जिसका नाम है लाइफ टाइम। नाम तो सुना ही होगा, लाइफ टाइम। बेटा लाइफ टाइम का मतलब क्या है कि जब रिएक्टेंट कंप्लीटली खर्च हो जाए, यानी कि कंप्लीटली प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाए, तो ए की वैल्यू को जीरो कर दो इसमें। चलो बताओ, T life time is equal to two point three zero three divide by K log कितनी हो जाएगी वैल्यू बता, बोल, अरे बोलो खत्म बच्चों, ए नॉट बाय जीरो, और किसी की वैल्यू डिवाइड बाय जीरो तो ये picture infinity, whole become infinity, infinity, समझ रहे हो, लगे रहो, लेकिन life time of first order reaction you can't calculate. आप एक क्रिस्टल क्लियर क्या बोला सर ने कि we can calculate life time of zero order reaction but we can't calculate the life time of first order reaction. First order reaction चलती रहती हैं, चलती रहती हैं, चलती रहती हैं, लेकिन zero order reaction खत्म हो जाती हैं।
गॉट इट? ये गेम समझ में आना चाहिए भाई। अब ये तो देखो बच्चा गिरी है, समझ में आए या ना आए, पेपर में सवाल तो इससे बनना है भैया, सीबीएसई और मेंस का सवाल यहाँ से बनता है, ठीक है। अब आ जाइए जरा ध्यान से, इधर आएँगे सभी बच्चे, सुन लो सुन लो। अब इतने में खत्म नहीं होना, आपको ये भी जानना है, ये भी जानो, सही लिखा है भाई। ये ऐसा क्यों जानो, क्या जरूरत है इसकी? देखो भैया, मैं इस टी के फॉर्मूले को क्या ऐसा लिख दूँ, T is equal to two point three zero three divide by K log. तुमने फॉर्मूला क्या पढ़ा था बेटा जी, ए नॉट बाय ए। मैंने कहा बहुत बढ़िया फॉर्मूला है, मैंने बोला एक और इसको ऐसे भी लिख ले बेटा, two point three zero three divide by K log. अच्छा कंसंट्रेशन क्या होता है? Mole with respect to volume in litre. अरे है ना, अगर सिस्टम एक है तो क्या वॉल्यूम बदलेगा? नहीं बदलेगा। इसका मतलब मैं कैसे लिख सकता हूं इसको, मैं लिख सकता हूं मोल्स इनिशियल, या इनिशियल को मैंने नॉट से डिफाइन किया ना, समझ रहे हो भावनाओं को, डिवाइड बाय मोल्स फाइनल। सीख पाए? एक तरीका यही नहीं, और सुनो, T is equal to two point three zero three divide by K log. अरे मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है? Given weight divide by molecular weight. अच्छा रिएक्टेंट ही तो कन्वर्ट हो रहा है, मॉलिक्यूलर मास बदलेगा, इसका मतलब
Initial rate upon
शाबाश, भावनाएँ क्लियर है, आ ही तो हो चुकी हैं अभी तक, बताओ पिक्चर क्लियर, कोई दुख दर्द है यहां तक, हाँ या ना? डेटा क्लियर है क्रिस्टल? चलो एक बात और बताओ मुझे, two point three zero three divide by K, तुम कंसंट्रेशन गा रहे हो, मान लो कोई गैस आ जाए तब, तो प्रेशर, तो प्रेशर कौन सा, इनिशियल, और नीचे कौन सा प्रेशर, बचा हुआ, बचा हुआ का मतलब क्या है, पी नॉट माइनस पी।
pressure initial
अरे हाँ या ना, नहीं आया समझ में मेरे प्यारे बच्चों। ये ए गैस थी जो कि बी में कन्वर्ट हो चुकी है। जब समय जीरो था तो प्रेशर था पी, या नॉट लिख दो, तो उस समय ये पिक्चर क्या रही होगी, जीरो। लेकिन जब टाइम इक्विलिब्रियम पर आया, या मैं कहूँ कि टाइम टी हुआ, तो इसमें से मैंने क्या घटा दिया दोस्त, पी घटा दिया, तो यहाँ क्या बढ़ गया, पी। तो इनिशियल प्रेशर क्या रहा ये, और फाइनल प्रेशर क्या रहा ये ना, नहीं आया समझ में। अब देखो ये सवाल जितना आसान तुम्हें दिख रहा है ना, उतना होता नहीं है। एनसीईआरटी में, एनसीईआरटी में आ, क्या पूछ रही है, are first order reversible reaction, reversible हो भी सकती है, ऑल रिवर्सिबल नहीं हो सकती लेकिन, है ना। <clears throat> इधर सुनेंगे सक्षम, बहुत ध्यान सुन, सक्षम आ रही, सक्षम समझ में आ रहा है बेटा, एक बार बता मुझे जल्दी से।
श्रेया सी इधर देख, मैंने क्या बोला, ये गेम समझ में आया या नहीं आया? बोल दो। डेटा क्लियर है कि नहीं क्लियर? तो ये डेटा 100% क्लियर होना चाहिए, यहाँ तक कोई किंतु परंतु ना हो भाई, आसानी से ये बात आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए। डन, यहाँ तक कोई दिक्कत है भाई? इस लॉ को लिखने में, कॉन्सेप्ट को लिखने में कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। अब मैं यहाँ पर एक बात कह देता हूँ आप लोगों से, सुनो ध्यान से, सुनो भाई, सुनो। इन गैसियस, इन गैसियस रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, इन गैसियस रिएक्टेंट और प्रोडक्ट कुछ चेंज यहाँ पर देखे गए। इन गैसियस रिएक्टेंट और प्रोडक्ट कुछ चेंज यहाँ पर आप लोगों को देखे जाएँगे भाई। वो चेंज क्या है वो मैं एक बार लिख देता हूँ इक्वेशन से, ये देख लो एक बार, इसको मैं लिख देता हूँ। ये है, आप लोगों को T बराबर लिखना पड़ेगा 2.303 divide by K log sum of stoichiometric coefficient minus 1 of P naught divide by sum of stoichiometric coefficient, sum of stoichiometric coefficient of product. Obviously ऊपर वाली बात किसके लिए वो चल रही होंगी बेटा जी? ऊपर वाली बात भी किसके लिए चल रही है? प्रोडक्ट के लिए चल रही है, नॉट रिएक्टेंट। और इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे? P naught minus P, P naught minus P, या एट ए टाइम टी बोल सकते हो, हाँ ठीक है, पी, ठीक है ना। इस तरीके से इसको आप लोग जो है लिखेंगे। जो भी मैंने लिखवाया वो एक बार मैं आप लोगों को बताता हूँ, बहुत ध्यान से देखेंगे सभी। ये पहले एक बार नोट करना जल्दी से, इसको जल्दी से नोट करना जो भी मैंने लिखवाया बेटा, थोड़ा जल्दी से। In gaseous reactant and product T is equal to 2.303 divide by K log sum of stoichiometric coefficient of product minus 1 और मल्टीप्लाई बाय P naught और divide by sum of stoichiometric coefficient of product multiply by P naught minus P.
चलें, चलें बेटा, बोलिए क्या ये नोट हुआ भाई? हो गया? चले भाई आगे चले, बहुत बढ़िया। देखो ये सवाल में बच्चा फंसता है। अच्छा यहाँ पर एक कंफ्यूजन मत क्रिएट कर लेना, ये पी नॉट कौन सा प्रेशर है बेटा बताओ? ये मैं कह सकता हूँ इनिशियल पर जो प्रेशर है और पी नॉट इनिशियल, और ये पी क्या है, ये टाइम टी पर जो प्रेशर है, है ना, इसमें कंफ्यूज मत हो जाना, पता लगे पी नॉट माइनस पी को पी टी लिख दो, गलत है वो। P naught minus P T का मतलब है टाइम टी पर जो प्रेशर है वो वाली बात लिखनी है। हो गया होगा?
तो फाइनल प्रेशर
हाँ, रिएक्टेंट का जो बचा हुआ प्रेशर है वो पीटी होता है। चलें आगे। एक ना एनसीईआरटी में एक दो ऐसे सवाल है एन टू ओ फाइव का, एस ओ थ्री एच का, अगर किसी ने पढ़ी है तो उसको ऐसे सवाल बहुत दिखते होंगे। और यहाँ पर क्या करते हैं बच्चे, पूरी कैलकुलेशन करने के बाद फिर आंसर लाना पड़ता है, मतलब ही नहीं, सीधा फॉर्मूला यूज करो, देखो झड़ाके से आंसर आ जाएगा तुरंत। चलें आगे। चलो मैं एक दो सवाल दे रहा हूँ, एक दो सवाल दे रहा हूँ, तब पता लगेगा कि फॉर्मूला आप लोगों को क्लियर है या नहीं। चलें, चलिए भाई बताइए मुझे, बताइए मुझे प्यारे बच्चों, इधर आना जरा ध्यान से सुनो। तुम्हारे टीचर ने अभी एक तुम्हें फॉर्मूला बताया जो कि कुछ ऐसा था, टी इज इक्वल टू क्या था बताओ जरा, 2.303 डिवाइड बाय के लॉग क्या था, sum of, sum of stoichiometric coefficient of product minus one, और इसको हम लोग कर देते थे इंटू पी आई बोल दो या पी नॉट बोल दो, initial divide by sum of stoichiometric coefficient of product multiply by P initial minus P T. अरे यही तो सेंस है यार। अच्छा याद रहे कि ये वैलिड है किसके लिए, ओनली फॉर gaseous reactant and product. समझ में आ रही है बात? सी इधर देख, कल को मैं तुझसे सवाल पूछ लूं बेटा, ये सवाल आया हुआ है इसलिए मैं बता रहा हूं आप लोगों को, ये सवाल आए हुए हैं इसलिए ही मैं इन सवालों को करा रहा हूं आप लोगों को। आप जब पीवाई को देखोगे तो आपको समझ में आएगा सर ने क्या पढ़ाया। आपको इसको टी लिखना है इस फॉर्म में, है ना, ये भी गैस है, ये भी गैस है और ये भी गैस है। शब्द तो समझ में आ गए होंगे। दूसरा सवाल है आप लोगों को, ए दिख दिया मैंने, ये कन्वर्ट हो गया ट्वाइस ऑफ बी में और प्लस सी में, ये भी गैस है और ये भी गैस है। तीसरा यहाँ पर मैंने लिखा है ये ए जो कि गैस है, कन्वर्ट हो रहा है ट्वाइस ऑफ बी में जो कि गैस है, और एक सी में जो कि क्या है बेटा जी, सॉलिड है। सवाल आ गया होगा समझ में। सबसे पहले देखने की कोशिश करो भाई सभी, मुझे बताओ इसमें स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट का सम कितना होगा प्रोडक्ट साइड में, दो, तो ये वैल्यू तो यही रहेगी 2.303 डिवाइड बाय के लॉग, तो ये 2 आएगा कि नहीं आएगा, 2 माइनस 1 पी ऑफ इनिशियल। नहीं आई बात समझ में भाई, कल को सवाल कोई पूछे कि इनिशियल प्रेशर ऑफ फलाना रिएक्शन और रिएक्टेंट इज दिस, समझ में आ गया, पी आई लगा दोगे उस इक्वेशन को देखते हुए, खत्म। अब आप लोगों को इसी में पूछ रहा है, नीचे वाली बात क्या होगी, ऑब्वियसली 2 ही होगी, बोल दो। और यहां पर मुझे क्या काम करना पड़ेगा, पी आई, और क्या काम करने पड़ेगा, नहीं माइनस पी टी। एक बार मैं एक चीज चेक कर लूं, हाँ एक गड़बड़ हुई है, शिट। ये जो, ये जो कर्व है ना बेटा, ये ऐसे है, ठीक है ना, ये ऐसे नहीं है, इसको ठीक करना भाई सभी। This is P I minus, पहले ऐसे ही लिखा था ना, बाद में गलत लिख दिया, ऐसे ऐसे लिखा है, अच्छा ठीक, ठीक है भाई। तो ये वाली टर्म कैसे हो जाएगी बेटा जी, ये टर्म हो जाएगी मेरे पास twice of P I minus कितना हो जाएगा बेटा जी, पी टी। समझ में आ गया? मैं कह रहा हूं जब टाइम टी हो गया तो प्रेशर 50 हो गया, इनिशियली प्रेशर 20 था, तो उस केस में यहाँ कितना लिखूंगा 20, यहाँ लिखूंगा 20, यहाँ लिखूंगा 50। बोलो गेम समझ में आया नहीं आया? अरे हो गया। रदर देन पूरी इक्वेशन बना के सॉल्व करना, do this method, got it. और स्पीड ऑफ लाइट में आप लोगों का आंसर देखने के लिए मिलेगा। नीचे वाले का बना के दिखाओ मुझे कितना हो जाएगा, T is equal to 2.303 divide by के लॉग, ये वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, 2 प्लस 1 हो रहा है कि नहीं हो रहा, 3, तो ये टेक्निकली के कितना हो जाएगा, twice of P I divide by thrice of P I multiply by P T. अरे समझ में आया या नहीं आया? अब कुछ सवाल मिलेंगे आप लोगों को जो आपको बड़ा परेशान करेंगे, लेकिन इस मेथड के बाद वो सवाल तुम्हें फीके नजर आएंगे। अगला सवाल बताओ जरा, इसमें बताओ मैं कैसे लिखूं टी की value, T is equal to 2.303 divide by के लॉग, बताओ जरा कितना करना पड़ेगा, ये 2 और ये कितना है, आ गया ना बात समझ में? वैलिड ओनली फॉर गैस। तो यानी कि टू माइनस वन, यानी कि ऑब्वियस है ये तो पी आई होगा, और ये वाली बात क्या हो जाएगी, twice of P I minus P T. शायद शब्द समझ में आ गए होंगे। ऑल्दो इसका एक्सप्रेशन भी है, चाहोगे तो एक्सप्रेशन के थ्रू भी पढ़ा देंगे, लेकिन वही बात लिखनी है। बोलो बेटा, क्रिस्टल क्लियर? श्रेया, हार्दिक, जुझार सिंह, महिका, हाँ लिख सकते हैं डेल्टा एन जी, बिल्कुल लिख सकते हैं। ऊपर वाली टर्म को डेल्टा एन जी लिख दे, नीचे वाली टर्म को डेल्टा एन जी लिख दे, एक ही बात है।
डेल्टा एन जी तो प्रोडक्ट बाय रिएक्टेंट होता है।
तो ऐसा है ना, इसमें जो रिएक्टेंट होते हैं जनरली सॉलिड से कन्वर्ट होते हैं, डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, लिक्विड या सॉलिड से। सक्षम, ये बात समझ में आ रही है बेटा? डेल्टा एन जी में रिएक्टेंट कैसा होना जरूरी है भाई? सॉलिड या लिक्विड, प्योर लिक्विड फॉर्म में होना जरूरी है। हो जाएगा। चलिए मान लेते हैं इतनी बातें आप लोगों को क्लियर होंगी। अरे कॉन्सेप्ट क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ तक नहीं है। अच्छा एक बात सुनो, सुनो, सवाल आ जाता बच्चागिरी का ऐसा, सुनो भाई, फॉर first order रिएक्शन, एक बात तुम्हें बता दूं पहले यार, बताओ जरा लॉग टू की वैल्यू क्या होती है, लॉग थ्री की वैल्यू, लॉग फाइव की वैल्यू, लॉग सेवन की value, log A by B की value, log A into B की value, log A into log B. अरे समझ में आ रहा है नहीं आ रहा भाई? पिछले चैप्टर में खूब हो चुका है ये।
प्लस तो है सर।
हाँ ठीक है। <laughs> इसको क्या करना है बेटा जी, ए प्लस लॉग बी। समझ में आ रहा है बात नहीं आ रही भाई बताओ? तो आप कहेंगे सर बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, आसानी से बातें समझ में आ रही है। इधर देख, इधर देखो भाई सभी, मैं एक सवाल दे रहा हूँ, अ, कह रहे हैं कि for a first order of the reaction, for first order of reaction 25% reaction has been completed in 30 minute, how long, how long it would completed 75%। सवाल आ गया समझ में? कह रहा है कि 30 मिनट में 25% खर्च हो रहा है, 75% खर्च होने में कितना समय लेगा, ये सवाल है first order का। अब एक बच्चा होगा जो के निकालने के पीछे पागल हो जाएगा और प्रदीप के सोल्यूशन से मारा जाएगा। आप सीधी सीधी सी एक बात समझने की कोशिश करो मेरे प्यारे बच्चों, एक भावना को समझोगे तो कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होगा। सी आप बताइए, टी ट्वेंटी फाइव परसेंट का फॉर्मूला नहीं लगता क्या? कितना होता है? 2.303 डिवाइड बाय के लॉग इनिशियल कंसंट्रेशन बेटा कितनी होगी परसेंटेज में? सौ। पच्चीस परसेंट है तो ये वाली पिक्चर कितनी हो जाएगी? पचहत्तर। और टी सेवेंटी फाइव परसेंट जो कि तुम्हें निकालना उसका फॉर्मूला कैसे निकलेगा? Two point three zero three divide by K log, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? सौ डिवाइड बाय कितना? पच्चीस। मैंने पहले ही बोला है, इसको कोशिश करो एलिमिनेट हो। और ये पच्चीस परसेंट की वैल्यू कितनी दे रखी है? तीस मिनट। अरे हाँ या ना, ये वैल्यू आ रही है तीन, ये वैल्यू आ रही है दो, सही लिखा है? नहीं, चार। ये वैल्यू आ रही है मेरे पास कितनी? चार। तो यहाँ से इक्वेशन क्या जनरेट हो रही है? ये जनरेट हो रही है thirty divide by T seventy five minute, seventy five percent is equal to log A by B का फॉर्मूला होता है log A minus log B, सही है, डिवाइड बाय लॉग फोर। पिक्चर समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो सीधा सीधा आंसर कितना नजर आ रहा होगा तुम्हें? Thirty divide by T seventy five percent is equal to, ये होता है जीरो पॉइंट फोर सेवन, ये होता है जीरो पॉइंट थ्री कुछ, divide by zero point four eight. Here you can calculate the T seventy five percent, got it? अरे सवाल बेसिक है या नहीं है? ये बातें क्रिस्टल क्लियर हैं या नहीं है? बताओ बेटा। जुजार, महिका, मान्या, प्रदक्षिणा, प्रिशा, बता बेटा। प्रिशा, श्रेया, प्रिशा, श्रेया, शानवी, सक्षम। तो ये महा बेसिक बातें हैं। अब यार इतना कौन ही करता रहेगा, कुछ बातें आप लोगों को सर बता रहे हैं, सीधी सीधी बातें अपने दिमाग में याद करो और याद करने के बाद सीधा सीधा सवाल पर अप्लाई करो, but not in CBSE. CBSE में ये बातें ऐसे अप्लाई नहीं करेंगे जब मैं आगे पढ़ाने वाली। ये तो सीबीएसई सवाल है, उसी तरीके से करना है जैसे पेपर में आ रहा है, ठीक है ना। अरे समझ में आ गया? कोई दुख दर्द है? हो जाएगा ये सवाल करा दूं आगे थोड़ा सा, बोलो, नोट करे बिना आगे थोड़ा सा सवाल करा दें, बोलो। आए जरा अब एक साढ़े साढ़े दस सवाल देखो भाई, हम कुछ ट्रिक्स सर ने बना रखी है, उनको आपको फॉलो करना है। सुनो भाई सुनो, टी फिफ्टी परसेंट अगर तुम्हें निकालना है तो टी हाफ अगर गिवन है तो वही टी फिफ्टी परसेंट है, मल्टीप्लाई बाय कितना कर दोगे बेटा? One. T seventy five, T half multiply by two. थोड़ा फील कर पा रहे हो आप लोग या नहीं कर पा रहे? नहीं कर पा रहे अभी। सेवेंटी फाइव का क्या सेंस होता है?
आधा हो गया और आधा हो गया।
सेवेंटी फाइव परसेंट, सेवेंटी फाइव का कितना सेंस? देखो सेवेंटी फाइव परसेंट का मतलब है कि टेक्निकली कितना बचा होगा, पच्चीस तो बचा है। अरे हाँ या ना? नहीं पता, नहीं कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा। देखो ये ट्रिक बनी कैसे उस बात को थोड़ा फील कर लो, एक बारी में समझ में आएगा फिर। बेटा सेवेंटी फाइव परसेंट है ना, हाँ या ना? सेवेंटी फाइव परसेंट का सेंस क्या हो गया? अगर मैं इसको हंड्रेड परसेंट मान लूँ, सुन ले, तो सेवेंटी फाइव परसेंट माइनस कर देगी तो पिक्चर कितना आ जाएगा? पच्चीस परसेंट। और सौ का पच्चीस कितना होता है बेटा जी? एक बटा चार। नहीं आया समझ में। और ये मैंने क्या कर रखा है? वही तो कर रखा है।
T half into T half, T half into T half का मतलब क्या हो गया? ट्वाइस ऑफ टी हाफ। वही तो सेंस है, twice of what? T half. नहीं आई बात समझ में? इज इट क्लियर और नॉट? तो इतनी बातें आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए, एक बार नोट करना ये। <clears throat> सुनो भाई, इधर सुनना बच्चों, सीधी सीधी सी बात है, अपने भेजे में डालो कुछ। क्या T fifty percent is equal to one by T, यानी कि T fifty percent multiply by one, seventy five multiply by two, eighty seven point five multiply by three, ninety three point seven five multiply by four, ninety percent multiply by, सुनो, T half ten by three into one, याद रखना ten by three into one, T ninety nine ten by three into two, और ऐसे ही T ninety nine point nine ten by three into three, और T ninety nine point nine nine ten by three into four. अब यार ये तो सर थोड़ा कष्ट में तो है, कैसे इसको याद करेंगे? करते करते हो जाएगा, करते करते हो जाएगा। ये बनाई इसी तरीके से जैसा मैंने आपको बताया कि 75% लिख रखा है ना, 75% लिखने का सेंस क्या हुआ? 75% लिखने का मतलब होगा कि अभी भी रिएक्टेंट कितना प्रेजेंट है, 25% है, और 25% 100 का कितना भाग है बेटा जी, एक बटा फोर। अरे बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? इसका मतलब वन बाय फोर बनाना है, वन बाय फोर बनाना है तो टी हाफ लिख दिया, मल्टीप्लाई बाय टी हाफ लिख दिया, हाँ या ना? गेम समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो ये टर्म मेरे पास कितनी हो जाएगी बेटा जी, इंटू टू हो गई। सेंस वही है, लेकिन आपको एज इट इज अपने दिमाग में चीजों को रखना पड़ेगा फॉर सॉल्विंग गुड क्वेश्चंस। या मैं कहूं कि आप लोगों को ज्यादा समय ना लगाते हुए कम समय में भी सवाल का आंसर निकाला जा सकता है। जैसे इसमें अगर मैं समझाऊं तुम्हें, for first order reaction 75% reaction has been completed in 100 second, find out the time taken for 87.5। इधर देखो, इधर देखो, टी फिफ्टी परसेंट बोलते ही, टी सेवेंटी फाइव परसेंट बोलते ही आपके दिमाग में क्या आ जाना चाहिए तुरंत, 2.303 डिवाइड बाय के लॉग 100 डिवाइड बाय 25। बोलो हाँ या ना में जवाब दो। और कितना निकालना है, 87.5 के लिए निकालना है, हाँ या ना? 2.303 डिवाइड बाय के लॉग इनिशियल कंसंट्रेशन 100 डिवाइड बाय कितना आना चाहिए बेटा बता, 12.5, 12.5। बोलो हाँ या ना? अब क्या काम करोगे, इसको काटोगे, काटने के बाद ये जो 75% है इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, 100 सेकंड। अरे बोल दो ये वैल्यू क्या है बेटा जी, पच्चीस सौ के 100, हाँ या ना? अब इसको काटो जरा, कितना, कितना पे, 8 पे कटेगा, तो लॉग 8 लॉग 4, तो टेक्निकली मैं यहाँ लिख सकता हूँ ये वैल्यू आ रही है 100, ये वाली वैल्यू आ रही है टी एटी सेवन पॉइंट फाइव, जो कि वैल्यू बराबर हो जाएगी लॉग 4, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, 2 लॉग 4।
ठीक लिखा है, गलत लिखा नहीं, गलत लिखा है, मुझे लिखना चाहिए इसको ऐसे टू लॉग टू और इसको लिखना चाहिए थ्री लॉग टू, इससे कैंसिल कर देना चाहिए, टू बाई थ्री आ जाना चाहिए। तो T eighty seven point five, T eighty seven point five percent निकालने के लिए I can use like hundred into three divide by two, सही है क्या? यानी कि डेढ़ सौ मिनट, डेढ़ सौ सेकेंड। समझ में आया या नहीं आया? यार या तो ये करो या फिर ये करो, समझ में आया नहीं आया? या तो ये करो या फिर ये करो, और ये करोगे तो कैसे करोगे सर? खत्म है सर, खत्म सवाल का खत्म answer three into T fifty percent जो कि सौ ना, सॉरी टी फिफ्टी नहीं दे रखा ना भाई, फिर तो निकल, रिलेशन निकालना पड़ेगा। We can not use this formula directly over there है।
टू थ्री यूज कर लो, टू भी यूज कर लो सर, इसका हाफ निकलेगा।
अच्छा अच्छा, ये कह रहे हैं कि सर ये वाला यूज कर लो, टी हाफ आ जाएगा भाई, पिचहत्तर परसेंट है ना, पिचहत्तर परसेंट का ये वाली वैल्यू यूज कर लो, सौ, इसको डिवाइड कर लोगे कितना आ जाएगा टी हाफ, टी हाफ को यहाँ मल्टीप्लाई करके आंसर लिख दोगे। भावनाएँ क्लियर हैं? लेकिन ये सीरीज याद हो जाए तब है, लेकिन इफेक्टिव है, महा इफेक्टिव है। अच्छे सवालों को करने में ये दम देगी। किसी भी तरीके से पहले टी हाफ निकालो, टी हाफ निकाल के जो भी टर्म पूछी हुई है उसका आंसर निकालो। सीधी क्लियर हुआ? पार्थ पल्ले पड़ा? कल को मैं तुझसे ये दे दूं, ये दे दूं इतना, और तुझसे इस, इसको पूछूं, क्या काम करेगा? इसके टाइम को इससे डिवाइड करके टी हाफ निकालेगा, इस वैल्यू को यहां पुट करके ही निकाल देगा, है ना आसान, रादर देन पूरी कैलकुलेशन करेगा। सक्षम बेटा, बेटा सक्षम क्लियर हुआ? बोल बच्चा, इज इट क्लियर? अगला सवाल करोगे तो दिल खुश होगा। बहुत ध्यान से देखिए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन नोटेड, नोट है ये?
आगे देखिए, सवाल बता जल्दी से। जो बच्चा बहुत जल्दी से आंसर देगा क्लास का अच्छा बच्चा। Tell me the right answer of this question, do fast. सवाल है कि half life of a radioactive isotope is this year में, इतना ईयर आधा, समझ, 12.3 ईयर में आधा हो जाता है। If amount of isotope left undecayed after 49.2 is this gram, find out the final mass of isotope.
क्या है?
49.2 year होगा, 49.2 इज ईयर, ठीक है ना, दिस इज ईयर। आंसर आ चुका होगा यार, बहुत सिंपल सवाल है, जल्दी करो। आगे कोई सवाल है? है। Tell me the right answer of this question, do fast. बच्चा जल्दी आंसर करो यार, बेटा बातें नहीं। हम्म, 24, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह तेरह अड़तालीस, गलत। कैसे मुरझाए हुए से नजर आ रहे हो ना बेसिक सवाल पे। अब आंसर आया कितना? 48। आंसर आ रहा है भाई बच्चों का
Sir forty four point four four
40,
forty four point
सीधा आंसर है, हो गया। चलो भाई सक्षम आंसर बताया तूने। शानवी, प्रिशा, प्रदक्षिणा, तनिषी, यशवीर, मान्या, महिका, जुजार, हार्दिक। कल पेपर होगा, परसों पेपर का डिस्कशन होगा, राइट? जे एडवांस के पेपर का परसों ही डिस्कशन कर देंगे भाई, रात वाली क्लास में।
रात तक करेंगे।
<coughs> चले आगे, बता दो यार, नहीं हुआ आंसर। अच्छा कौन सा फॉर्मूला यूज कर रहे हो पहले ये बताओ। क्या तुम ये वाला फॉर्मूला यूज कर रहे हो, T is equal to two point three zero three divide by K log initial divide by final, कर रहे हो कि नहीं कर रहे? ये फॉर्मूला यूज कर रहे हो? कंसंट्रेशन वाले फॉर्मूले से ये फॉर्मूला बना है, कोई नया फॉर्मूला तो है नहीं। कंसंट्रेशन वाले फॉर्मूले से ही ये सवाल बना है, कोई नया फॉर्मूला तो देखो है नहीं। आ जाओ इधर, आ जाओ इधर आ जाओ बच्चे, बहुत ध्यान से देखो। सक्षम अभी आंसर नहीं आया बेटा, नहीं आ रहा आंसर, देख जरा ध्यान से। अब तुझे दो इक्वेशन सेट करनी है, आंसर अपने आप आएगा। देख पहले वाले में बोला है ईयर कितना है बेटा, ईयर बता, बारह पॉइंट तीन, ये तो हो गया पहला, हाँ या ना। फिर कह रहा है two point three zero three divide by K, इसको तो कभी लिखते ही नहीं है क्योंकि एलिमिनेट होने वाली चीज है। लेफ्ट अनडिक, अच्छा हाफ लाइफ दे दिया ना, और हाफ लाइफ का मतलब क्या होता है बेटा जी, इनिशियल डिवाइड बाय फाइनल की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, टू, यही तो है ना हाफ लाइफ। अरे हाँ या ना, सौ डिवाइड बाय पचास, तो कैंसिल हो जाएगा, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, लॉग दो आएगी।
Yes sir.
ये पहला स्टेप समझ में आया। इक्वेशन नंबर दो, इक्वेशन नंबर दो कह रहा है कि भैया टाइम कितना हो जाएगा, इतना। ये टाइम तब निकालना है आपको जब कितना लेफ्ट रहे, जब कह रहे हैं कि थ्री ग्राम अनडिकेड रहे, यही तो बोला है, बोल दो तो थ्री नीचे आएगा ना, ये सोचना था।
Yes sir.
थ्री कहाँ आएगा मेहुल, नीचे आएगा, क्यों? क्योंकि ऊपर तो होता है इनिशियल, नीचे होता है क्या, फाइनल। इनिशियल हमें पता नहीं, इनिशियल ही तो निकालना है, तो इसका मतलब ये दोनों इक्वेशन लगा के आंसर आना चाहिए। यहाँ से कहें बारह तिया अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, वन बाई फोर आना चाहिए, ये तो कट लेगा। यहाँ से वैल्यू आ जाएगी लॉग टू, होगा या नहीं होगा, लॉग टू, नीचे वाली वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा बताओ।
Log
माँ सिंपल है सर, एक काम ना करो इसको, देखना मैं इसको ऐसे कैलकुलेट कर रहा हूँ, आपको समझ में आ रहा है सर क्या कर रहे हैं। Log W naught by three is equal to चार इंटू लॉग दो, लॉग दो पॉइंट थ्री होता है, तो ये हो गया कितना, वन पॉइंट टू। ये लॉग डब्ल्यू, हाँ
सर तो सर फोर को अंदर भेज के लॉग लॉग हटा देंगे।
क्या,
सर फोर है उसमें टू की पावर भेज के लॉग हटा देते।
अच्छा फोर को
टू की पावर भेज देंगे।
इसकी पावर में, हम्म ये भी सही तरीका है, बिल्कुल सही तरीका है।
Yes sir.
मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ, लॉग टू की पावर फोर है ना, तो खत्म, सुंदर बात है। तो W naught divide by three is equal to कितना आ जाएगा, सिक्सटीन। तो यहाँ से डब्ल्यू नॉट किसके बराबर आ जाएगा बेटा जी, फोर्टी एट ईयर, कितना ग्राम ना, अड़तालीस ग्राम। कर लो, करो जल्दी से, ट्रिक से थोड़ी होगा हर सवाल। लॉग दो कैसे आया ऊपर? बेटा ऊपर लॉग आया हार्दिक, बोला है ना हाफ लाइफ। हाफ लाइफ का मतलब क्या होता है? Initial concentration divide by final concentration कितना हो? टू। भाई इनिशियल हंड्रेड हो गई, फाइनल हाफ लाइफ का मतलब क्या है? पचास बची, तो हंड्रेड बाई फिफ्टी करेगा तो कोई भी वैल्यू कितनी आएगी बेटा? टू ही आएगी, चाहे वो मास में हो, चाहे वो मोल में हो, चाहे वो कंसंट्रेशन में हो। क्लियर हुआ? चलो अगला सवाल करो भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। For a first order reaction, A से बी में हम लोग कन्वर्ट हो रहे हैं, the rate of the reaction of concentration of A is this, then half life of the reaction is, calculate करो बेटा, बहुत सवाल बेसिक है ये तो। हाफ लाइफ कैलकुलेट करो इन सेकेंड्स में। क्या आंसर इसका? बी सेकंड में है आंसर, ऊपर मिनट में है।
फोर पॉइंट वन फाइव एट आ रहा है, मतलब बी ऑप्शन है और पॉइंट वन लगा रहा है।
हाँ ठीक है, डी आ रहा है ना, सक्षम कह रहा है डी आ रहा है, ठीक है, D is the right answer of this question. देखो बच्चा आप कैसे कर रहे हो सवाल को हमें पता नहीं। आयुष्मान ध्यान से सुन बेटा। For first order reaction A से बी में कन्वर्ट हो रहे हैं, the rate of the reaction of concentration of A is this is this, हाँ, then half life of the reaction is, half life पूछा हुआ है, यही तो है, कुछ तो बोल दो। हाफ लाइफ पूछा हुआ है, तो हाफ लाइफ को कैलकुलेट करने के लिए क्या काम करते हो आप लोग? सबसे पहले तो आपको क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा? के कैलकुलेट करना पड़ेगा, हाँ या ना? और के पता लग जाए तो half life we can calculate. See इस केसेस में तो आपको भैया ये वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, कौन सा? टी फिफ्टी परसेंट का कौन सा फॉर्मूला हो जाएगा बताओ जरा? टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, अरे ये सब नाटक क्या करना, zero point six nine three divide by what? के, के पता लग जाए गेम खत्म, ठीक। सी के पता लगाने की निंजा टेक्निक क्या है बेटा? रेट इज इक्वल टू क्या होगा बेटा? के ए की पावर कितना, क्योंकि ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन पहले बोल दिया फर्स्ट, सही है। रेट क्या है भैया? रेट दे रखा है टेन की power minus two mole per minute. अच्छा सेकंड में ही कन्वर्ट कर, ये समझ में आया? पर मिनट है ना बेटा, तो 60 which is equal to K, और ये कंसंट्रेशन कितना है बेटा जी? 0.1। नहीं आई बात समझ में? तो बता जरा, बता इस के की वैल्यू कितनी आएगी? कितना? वन अपॉन छह सौ, पक्का ना? भरोसा कर लूँ तुझ पे? चलो वन अपॉन छह सौ, भरोसा नहीं हो रहा तुम पे पर पक्का? चलो के की वैल्यू इतनी आ गई, इस के की वैल्यू को उठा के मैं कहाँ रख देता हूँ? यहाँ। तो ये टी फिफ्टी परसेंट कितना आ जाएगा बताओ? Zero point six nine three divide by one upon छः सौ, सही है ना? यहाँ से वैल्यू आ जाएगी, करीब आ रही होगी चार सौ पंद्रह पॉइंट कुछ, वही लगभग वाला आंसर इसका ठीक हो। कौन सा वाला? मैंने ये थोड़ी कहा बिल्कुल नहीं करना, जब एलिमिनेशन हो तब नहीं करना, जब दो में कंपैरिजन हो तब नहीं करना। भाई जब दो चीजें आ जाएं ऊपर नीचे काटने की तो उसमें क्यों जबरदस्ती के निकाल के दूसरी वाली में पुट करेंगे? जब पूछा ही के है तब तो करना पड़ेगा ना। बेटा समझ में आ गया पार्थ? पक्का? मेहुल क्लियर बेटा? सिद्धि, ये डेटा हंड्रेड परसेंट क्लियर होना चाहिए भाई सभी का, यहां तक कोई दुख दर्द नहीं होना चाहिए। अनुपमा बता बेटा, तो ये डेटा हंड्रेड परसेंट क्लियर है, शाबाश, नोटेड। और कुछ है? एक आध सवाल देने की इच्छा है पर नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है ना? नेक्स्ट क्लास में ग्राफ और इनके क्वेश्चंस हम लोग पढ़ने वाले हैं। ग्राफ इंपॉर्टेंट है भाई, ग्राफ महा इंपॉर्टेंट है इसके। चलिए आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you so much to all of you. Now you can leave the meeting.